किसी समय की बात है, मुंबई के एक छोटे से गली में राम नाम का एक भेलपुरी वाला रहता था। राम की भेलपुरी बहुत मशहूर थी। उसकी भेलपुरी में एक खास बात थी, उसका तीखा और मसालेदार स्वाद। लोगों की भीड़ उसकी ठेले के सामने रोज लगी रहती थी। राम को लगने लगा कि उसकी भेलपुरी इतनी स्वादिष्ट है कि लोग बिना सोचे समझे ज्यादा पैसे भी दे सकते हैं। उसके मन में लालच घर कर गया। उसने सोचा, अगर मैं मसाले की मात्रा बढ़ा दूं तो लोग और ज्यादा पैसे देंगे और मेरी कमाई भी दोगुनी हो जाएगी। अगले दिन से राम ने अपनी भेलपुरी में ज्यादा तीखा मसाला डालना शुरू कर दिया। पहले दिन तो लोग खुश होकर घर गए, लेकिन अगले दिन उनके पेट में जलन होने लगी। कुछ लोग बीमार पड़ गए और किसी ने सोचा भी नहीं था कि इसकी वजह राम की तीखी भेलपुरी हो सकती है। धीरे धीरे उसकी दुकान पर आने वालों की संख्या कम होने लगी। लोग दूसरे भेलपुरी वालों की तरफ जाने लगे। एक दिन राम की भेलपुरी खाने के बाद एक आदमी इतनी बुरी तरह बीमार पड़ा कि उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। इस घटना के बाद राम की दुकान पूरी तरह से खाली हो गई। किसी ने सोचा भी नहीं कि कभी इतनी भीड़भाड़ वाली दुकान पर सन्नाटा छा जाएगा। राम को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने देखा कि लालच ने उसकी मेहनत की कमाई को कैसे बर्बाद कर दिया। उसने ठान लिया कि अब वह ईमानदारी से काम करेगा और किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर से राम ने अपनी भेलपुरी का स्वाद वही पुराना, संतुलित और स्वादिष्ट बना दिया। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाए और उसकी दुकान पर फिर से लोग आने लगे। लेकिन इस बार राम ने अपने लालच को काबू में रखा और अपने ग्राहकों की सेहत का भी ध्यान रखा। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि लालच हमें कभी भी अच्छे परिणाम नहीं देता। ईमानदारी और मेहनत से ही सच्ची सफलता मिलती है। किसी गांव में रामू नाम का एक भेलपुरी वाला रहता था। वह बहुत मेहनती था और उसका भेलपुरी का स्वाद भी बहुत लाजवाब था। हर दिन लोग उसकी दुकान पर लाइन लगाते थे। धीरे धीरे उसकी दुकान बहुत मशहूर हो गई और वह अच्छा खासा पैसा कमाने लगा। एक दिन उसके मन में लालच आ गया। उसने सोचा, अगर मैं भेलपुरी में कुछ सस्ता सामान मिलाऊं तो मेरा मुनाफा बढ़ जाएगा। लोग तो वैसे भी मेरी भेलपुरी खाने आते हैं। रामू ने अपनी भेलपुरी में सस्ता और घटिया सामान मिलाना शुरू कर दिया। शुरू में तो लोगों को फर्क नहीं पड़ा, लेकिन धीरे धीरे भेलपुरी का स्वाद बिगड़ने लगा। जो लोग पहले रोज उसकी दुकान पर आते थे, वे कम आने लगे। कुछ दिनों बाद उसकी दुकान पर कोई भी नहीं आता था। रामू को एहसास हुआ कि उसके लालच ने उसे बर्बाद कर दिया। उसने फिर से अच्छे सामान का इस्तेमाल करना शुरू किया, लेकिन अब उसकी पुरानी साख लौट नहीं पाए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि लालच करना कभी भी अच्छा नहीं होता।
जो चीजें हम लालच में आकर करते हैं, वे हमारे लिए ही हानिकारक साबित होती हैं। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रमेश नाम का एक भेलपुरी वाला रहता था। वह अपने ठेले पर हर रोज ताजे और स्वादिष्ट भेलपुरी बनाता और बेचता था। गांव के लोग उसकी भेलपुरी के बहुत दीवाने थे। रमेश ईमानदारी से काम करता था और हमेशा अपने ग्राहकों का ध्यान रखता था। उसकी भेलपुरी की खासियत थी कि वह उसमें अच्छे और ताजे सामान का ही इस्तेमाल करता था। इसी वजह से उसकी भेलपुरी की हर तरफ तारीफ होती थी। एक दिन रमेश के पास एक व्यापारी आया और उससे कहा, तुम्हारी भेलपुरी बहुत मशहूर हो गई है। अगर तुम थोड़ा सा सामान कम डालो और पुराने सामान का इस्तेमाल करो तो तुम्हारा मुनाफा बढ़ जाएगा। रमेश ने सोचा कि व्यापारी की बात सही है। उसने अगले दिन से अपनी भेलपुरी में घटिया सामान डालना शुरू कर दिया। पहले तो किसी को पता नहीं चला, लेकिन धीरे धीरे लोगों को उसकी भेलपुरी का स्वाद बदला हुआ लगने लगा। लोगों ने रमेश से सवाल पूछना शुरू कर दिया, क्या तुमने अपनी भेलपुरी का तरीका बदल दिया है? रमेश ने झूठ बोलते हुए कहा, नहीं, ये वैसी ही है जैसी पहले थी। लेकिन गांव के लोग समझदार थे। उन्हें जल्दी ही समझ आ गया कि रमेश लालच में आकर अपनी भेलपुरी में घटिया सामान इस्तेमाल कर रहा है। धीरे धीरे रमेश के ग्राहकों की संख्या घटने लगी और उसकी कमाई भी कम होने लगी। रमेश को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सोचा, लालच में आकर मैंने अपना ईमान और ग्राहकों का विश्वास खो दिया। अब मुझे अपनी पुरानी राह पर लौटना होगा। उसने फिर से ताजे और अच्छे सामान से भेलपुरी बनाना शुरू किया। धीरे धीरे उसके ग्राहक वापस आने लगे और उसकी भेलपुरी फिर से मशहूर हो गई। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि लालच करने से कभी भी भला नहीं होता। ईमानदारी और मेहनत से कमाया गया धन ही सच्चा सुख देता है। ये कहानी एक छोटे से गांव में रहने वाले एक भेलपुरी वाले की है, जिसका नाम रमेश था। रमेश अपनी छोटी सी गाड़ी में भेलपुरी बेचकर अपना गुजारा करता था। वह बहुत ही ईमानदार और मेहनती व्यक्ति था। लोग उसकी भेलपुरी का स्वाद पसंद करते थे और धीरे धीरे उसकी दुकान चल निकली। एक दिन रमेश को अचानक बहुत सारा पैसा कमाने का लालच आया। उसने सोचा कि अगर वह भेलपुरी में थोड़ी सस्ती चीजें मिलाएगा तो उसकी लागत कम हो जाएगी और वह ज्यादा मुनाफा कमा सकेगा। उसने भेलपुरी में ताजे फल और सब्जियों की जगह पुराने और खराब चीजों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। शुरुआत में लोगों को ये बदलाव समझ नहीं आया, लेकिन धीरे धीरे उन्हें भेलपुरी के स्वाद में अंतर महसूस होने लगा। रमेश की बिक्री घटने लगी और ग्राहक उसके पास आना बंद करने लगे। अब रमेश की हालत पहले से भी बदतर हो गई थी। रमेश को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सोचा कि ईमानदारी से कमाया गया पैसा ही असली कमाई होती है। उसने तुरंत अपने पुराने तरीकों पर लौटने का फैसला किया। उसने फिर से ताजे और अच्छे सामान से भेलपुरी बनानी शुरू की। धीरे धीरे लोग उसकी ईमानदारी और मेहनत को फिर से पहचानने लगे और उसकी दुकान फिर से चल निकली। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि लालच का नतीजा हमेशा बुरा होता है और ईमानदारी से ही सच्ची सफलता मिलती है।
एक समय की बात है, एक छोटे से शहर में एक भेलपुरी वाला था जिसका नाम रमेश था। रमेश बहुत मेहनती था और अपनी भेलपुरी के लिए पूरे शहर में मशहूर था। उसकी भेलपुरी की खासियत ये थी कि वह उसमें ताजे और बढ़िया सामग्री का उपयोग करता था और अपने ग्राहकों की पसंद का विशेष ध्यान रखता था। लेकिन रमेश को अधिक पैसा कमाने की लालसा हो गई। उसने सोचा कि अगर वह सामग्री की गुणवत्ता कम कर दे और मात्रा बढ़ा दे तो उसे अधिक मुनाफा होगा। उसने टमाटर, प्याज और सेव की मात्रा कम करनी शुरू कर दी और सस्ती सामग्री का उपयोग करने लगा। शुरू में रमेश को अधिक पैसा मिलने लगा और वह बहुत खुश हुआ। लेकिन धीरे धीरे उसके नियमित ग्राहक कम होने लगे क्योंकि उन्हें उसकी भेलपुरी का स्वाद पहले जैसा नहीं लग रहा था। रमेश को इसका एहसास नहीं हुआ और वह अपनी लालच में और ज्यादा गिरने लगा। जल्द ही रमेश के पास ग्राहक आने ही बंद हो गए। उसकी दुकान पहले जैसी नहीं चल रही थी और वह आर्थिक रूप से परेशान हो गया। एक दिन रमेश ने अपनी गलती को समझा और फिर से अपनी पुरानी गुणवत्ता और सेवा को वापस लाने का निश्चय किया। उसने ताजे और अच्छी गुणवत्ता वाले सामग्री का इस्तेमाल शुरू किया और अपने ग्राहकों की पसंद का फिर से ध्यान रखना शुरू किया। धीरे धीरे उसके ग्राहक वापस आने लगे और रमेश ने एक बात सीखी, लालच से कभी भी सही फल नहीं मिलता। इस प्रकार रमेश ने अपने पुराने आदर्शों पर लौटकर फिर से अपने व्यवसाय को सफल बनाया और यह निश्चय किया कि वह कभी भी लालच में नहीं पड़ेगा। किसी गांव में एक छोटा सा ढाबा था जहां एक Lalchi Bhelpuri वाला काम करता था। वो स्वादिष्ट भेलपुरी बनाता था जो दूर दूर से लोग खाने आते थे। लेकिन उसकी एक समस्या थी, उसकी लालच। वो भेलपुरी में कम सामग्री डालता और मसाले भी कंजूसी से डालता था ताकि उसकी लागत कम हो और मुनाफा ज्यादा। लेकिन फिर भी उसकी भेलपुरी का स्वाद सबको पसंद आता था क्योंकि वो इसे बनाने में माहिर था।